खंडहर खामोश हैं, दरख्त सूने पड़े हैं। इन वीरानियों में कोई रहता है? कई राज यहां दफन से हैं। जो जानेगा हैरान रह जाएगा। डर ऐसा कि खौफ खाएगा। पहाड़ की गोद में मौजूद ये खंडहर अंग्रेजों की दहशत की कहानी को बयां करते हैं। वो हिंदुस्तानी जिन्हें अंग्रेज चुपके से फांसी पर चढ़ा देते थे। कहते हैं उन निर्दोष हिंदुस्तानियों की रूह आज भी यहां भटकती है। Uttarakhand के पहाड़ों के बीचों बीच बसा एक ऐसा सच जिसके बारे में लोग ना के बराबर जानते हैं। आखिर पहाड़ों की रानी Mussoorie की वादियों के बीच ये कौन सी जगह है और इन खंडहरों में ऐसा क्या क्या छिपा है, ये जानने के लिए Being Ghumakkad की टीम सबसे पहले दिल्ली से Dehradun की ओर बढ़ी।
करीब 5 घंटे में ये सफर पूरा हुआ, लेकिन हम Dehradun में नहीं रुके। हम Dehradun से Mussoorie के रास्ते में बढ़े। Dehradun के मशहूर रिपोर्टर अभिषेक सिन्हा से हमें जानकारी मिली थी कि Mussoorie की पहाड़ियों में मौजूद उस जगह को चांडाल घाटी या चंडाल गढ़ी के नाम से जानते हैं। पूछते पूछते Being Ghumakkad की टीम उस रहस्यमय स्थान की खोज में आगे बढ़ती रही। हमारा सफर शुरू होते ही सूरज की रोशनी मध्यम होने लगी। कुछ ही देर बाद इस रास्ते में हाथी पांव नाम की जगह आ गई। चांडाल घाटी के बारे में जब से सुना था तब से इस जगह को देखने का फैसला कर लिया, लेकिन समस्या ये थी कि इस जगह के बारे में ना तो गूगल को पता है, ना ही किसी स्थानीय को, और ना ही किसी भी किताब में इस जगह का जिक्र है। लेकिन ये खतरनाक, हॉन्टेड और अंग्रेजों के टॉर्चर की जगह इन्हीं पहाड़ी वादियों में मौजूद है। आज हम चांडाल घाटी को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। अभी मैं जिस जगह पर हूँ यहाँ पे सूरज की रोशनी नहीं है, लेकिन हम जाएंगे पहाड़ी के दूसरी तरफ जहाँ पर सूरज की रोशनी है। तो दिल थाम के बैठेगा, आगे बढ़ते हैं चांडाल घाटी का रहस्य जानने के लिए। दिल थामना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि यहाँ पहुंचने का रास्ता लगातार ऊंचा होता जाता है। इन रास्तों में ड्राइविंग करना काफी कठिन है, फिर भी गंतव्य तक पहुंचने के लिए ये मेहनत करनी जरूरी हो जाती है। इस ऊंचाई वाले रास्ते में एक बार में एक ही गाड़ी आ या जा सकती है। Mussoorie के इन पहाड़ियों पर आखिरी पॉइंट तक रिजॉर्ट एंड होटल बने हुए हैं। इस ऊंचाई पर बना सबसे खूबसूरत और आखिरी रिसोर्ट है डंसवर्क कोर्ट, जो अंग्रेजों के जमाने की प्रॉपर्टी है। वक्त के साथ इस रिसोर्ट में बदलाव होते रहे। ये पूरा इलाका देवदार के पेड़ों से घिरा हुआ है। इतनी ऊंचाई पर ठंड काफी ज्यादा महसूस होती है। यहीं से पूरा Mussoorie दिखाई देता है। हमें बताया गया था यहीं से कहीं नीचे जाकर है चांडाल गढ़ी या chandal ghati. यहां से हमारी टीम पैदल पैदल ही नीचे को उतरी। कुछ देर चलने पर देवदार के पेड़ों की ओट में एक स्थान दिखाई दिया। हमारे साथ आए Dehradun के जर्नलिस्ट अभिषेक ने बताया, यही है चंडाल गढ़ी या चांडाल घाटी, इसे गौर से देख लीजिए।
ऊपर से देखने पर कुछ महसूस नहीं हुआ, इसीलिए Being Ghumakkad की टीम वहां से फिर नीचे की ओर उतरी। यहां महसूस हुआ कि Mussoorie का ये इलाका दूर दूर तक रिजॉर्ट और अवैध कब्जों से पटा पड़ा है। प्राइवेट प्रॉपर्टी के नाम पर यहां जबरदस्त अतिक्रमण हुआ है। आखिर में कुछ सीढ़ियों से पैदल चलते हुए हमारी टीम उस फांसी घर के करीब पहुंच गई जिसके हॉन्टेड होने की कहानी बताई जाती है, जहां अंग्रेज बेगुनाह हिंदुस्तानियों को फांसी पर लटका दिया करते थे।
रास्ता बेहद खतरनाक था, लेकिन एक खौफनाक और अनदेखी जगह के बारे में जानना था, दुनिया को एक अनसुनी जगह के बारे में बताना था, इसीलिए घाटी में नीचे उतरने का हमने फैसला ले लिया।
आपके सामने जो खंडहर सी जगह नजर आ रही है, दावा किया जाता है कि यही है वो फांसी घर जहां कई बेगुनाहों को अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया। दावा किया जाता है कि ये ऐसा सीक्रेट फांसी घर था जिसके बारे में आम हिंदुस्तानियों को भी पता नहीं था। तब ये स्थान काफी घना जंगल होता था। दूर दूर तक सिर्फ देवदार, बांज और चीड़ के पेड़ हुआ करते थे। अब यहाँ पर एक छोटा सा ग्राउंड है जहां स्थानीय बच्चे क्रिकेट खेला करते हैं। लोग दावे करते हैं यहाँ पर आज भी कई बार भूतिया घटनाओं को महसूस किया गया। लोग यहाँ सूरज ढलने के बाद आने से कतराते हैं।
कहा जाता है कि यही वो जगह थी जहां पर अंग्रेज अपने दुश्मन भारतीय क्रांतिकारियों को उठाकर लाया करते थे और यहाँ पर उन्हें फांसी पर लटकाया करते थे। दरअसल अंग्रेज सेना में एक टुकड़ी ऐसी थी जो क्रांतिकारियों को चुपके से उठाकर लाया करते थे और यहाँ पर लाकर चुपके से फैसला सुनाकर उनको फांसी पर लटकाया जाता था। ये देखिए, यही वो जगह है जहाँ पर उन्हें फांसी पर लटकाया जाता था। अब उसके अवशेष बचे हैं। कुछ सालों पहले तक ये जगह फिर भी थोड़ी ठीक थी, लेकिन अब खंडहर के सिवा और कुछ बचा नहीं।
Being Ghumakkad की टीम ने इस जगह का काफी बारीकी से मुआयना किया। खंडहर उतना विशालकाय प्रतीत नहीं हुआ जितना सोचा था। हाँ, ये खंडहर किसी रिहायशी घर जैसे भी नहीं है, ना ही किसी सरकारी या पुराने दफ्तर सा इसका स्ट्रक्चर नजर आता है। खंडहर के ज्यादातर हिस्से में काई जम चुकी है। यही है वो फांसी का तख्त जहां पर अंग्रेज सेना भारतीय क्रांतिकारियों को लाकर फांसी पर लटकाया करते थे। यहाँ पे दो तख्त हुआ करते थे, लेकिन अब एक का ही अवशेष बचा हुआ है। कहते हैं कि यहाँ से आज भी चीख पुकार सुनाई देती है। अजीबोगरीब घटनाएं घटने की बात भी कही गई है। यहाँ पर अकेले आने से लोग आज भी डरते हैं।
पहले यहाँ पर खंडहर का एक हिस्सा और हुआ करता था, धीरे धीरे उसमें से सिर्फ एक ही बचा। कुछ साल पहले पास ही में बने होटल में एक बच्चे की रहस्यमयी हालात में मौत हुई। कुछ लोग उसका कनेक्शन भी भूतिया ताकतों से जोड़ते हैं। हालांकि भूतिया घटनाएं, फांसी घर, अंग्रेजों के जमाने का क्रूर इतिहास सिर्फ सुना सुनाया है। इसका न कहीं कोई पुख्ता साक्ष्य है, न ही इसके बारे में कोई सटीक और फुल प्रूफ जानकारी। Being Ghumakkad को सिर्फ एक क्लू मिला था, उसकी पूंछ पकड़ते पकड़ते हमारी टीम यहां पहुंची और उन साक्ष्यों को समझने की कोशिश की। हाँ, एक बात और सच है, ब्रिटिश काल में भी Mussoorie अंग्रेजों का अहम पड़ाव रहा है। Mussoorie की मॉल रोड के लिए प्रसिद्ध था कि वहां पर हिंदुस्तानी लोग नहीं जा सकते। सिर्फ अंग्रेज अफसर और उनके परिवारों को यहां टहलने की अनुमति थी। वहां बाकायदा बोर्ड लगे थे कि हिंदुस्तानी और डॉग्स का मॉल रोड पर आना मना है। ऐसे में इस दावे को भी नकारा नहीं जा सकता है कि Mussoorie की वादियों में ऐसा रहस्यमय स्थान ना रहा हो। वैसे Being Ghumakkad की टीम यहां सूरज ढलने तक रही, उसके बाद यहां से Dehradun की ओर रवाना हुई। आज की video में बस इतना ही। जल्द ही एक नए और अनोखे स्थान के बारे में आपको कुछ नई, कुछ अद्भुत जानकारी मिलेगी।